अस्सलाम and welcome to another video. दोस्तों, एक लेटेस्ट अपडेट आई है Non-Filers के बारे में, और वो ये कि गवर्नमेंट ने नॉन फाइलर की कैटेगरी को ही ख़त्म कर दिया है। यानी आपसे कोई भी बंदा नॉन फाइलर कंसिडर ही नहीं होगा। एक बंदा आपसे या तो फाइलर हुआ करेगा या फिर वो कुछ भी नहीं होगा। जो न्यूज़ रिपोर्ट हो रही है उसके मुताबिक गवर्नमेंट ने तकरीबन पंद्रह किस्म की पाबंदियाँ लगाने वाली है ऐसे लोगों पर जो गलत इनकम रिपोर्ट करते हैं। मिसाल के तौर पर वो इनकम ज़्यादा कमाते हैं बट रिपोर्ट करते वक्त उसको कम शो करते हैं, जबकि FBR के सिस्टम में भी उनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा होता है, बट स्टिल वो ना तो टैक्स देते हैं ना ही फाइलर बनते हैं। बट इनिशियल स्टेज पर अभी पांच ऐसे सेक्टर हैं पाकिस्तान में जिनके अंदर नॉन फाइलर का कॉन्सेप्ट ही ख़त्म कर दिया जाएगा। ये पांच सेक्टर कौन से हैं, नॉन फाइलर की कैटेगरी ख़त्म करने के इफेक्ट क्या पड़ेंगे इस पर, यही सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट है यहाँ पे ट्रैवलिंग, यानी आपसे नॉन फाइलर बंदा इंटरनेशनल ट्रैवल ही नहीं कर पाएगा। अगर ट्रैवल करना है तो फाइलर होना ज़रूरी होगा। हाँ, ये बात याद रखिएगा कि हज और उमरा के लिए ट्रैवल करने वालों पर इसका कोई अमल दखल नहीं होगा। दूसरा ये कि नॉन फाइलर आपसे प्रॉपर्टी की सेल परचेज भी नहीं कर पाएगा। मगर अब ये देखना है कि गवर्नमेंट ने जो already filer and non filer के टैक्स रेट दिए हैं या जो लेट फाइलर की कैटेगरी इंट्रोड्यूस की थी, अब इस नॉन फाइलर की कैटेगरी को ख़त्म कर देने के बाद नेक्स्ट क्या प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाएगा। तीसरी पाबंदी है कार सेल परचेज करने पे। इस पाबंदी के लग जाने के बाद a non filer can not sell or buy a car. इसमें जो डिफरेंट टैक्स रेट है उनको भी एडजस्ट किया जाएगा एक नए सिरे से। चौथी पाबंदी है नॉन फाइलर के बैंक अकाउंट ओपन करने पे एंड फिफ्थ पाबंदी है एक नॉन फाइलर के म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट करने पे। सुनने में तो यही आ रहा है कि एक ऑर्डिनेंस लाया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से, जिसके बाद ये सब कुछ चेंज होगा और अल्टीमेटली ये सब ये करने वाले हैं कि फाइलर के स्टेटस के बगैर बंदा यहाँ कुछ भी नहीं कर पाएगा। अब इस तरह की रिस्ट्रिक्शन लगा देने से एक तरफ तो लग रहा है कि बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, टैक्स ज़्यादा जमा होगा, but there are so many things जिनके ऊपर FBR को काम करना होगा, वरना ये सब कुछ ब्रेक डाउन हो जाएगा। फॉर एग्जांपल, अभी की डेट में बहुत से लोग ऐसे हैं जो टैक्सेबल इनकम नहीं कमाते, वो फिर किस तरह से अपने बैंक अकाउंट ओपन करेंगे अपने प्राइवेट सैलरी के लिए या छोटे मोटे कारोबार के लिए। जिनके पास 800 सीसी या उससे कम इंजन वाली गाड़ियां हैं, जो कॉमन बंदा है इंस्टॉलमेंट पर लेता है अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, वो फाइलर नहीं है, ना ही उनकी इतनी एनुअल इनकम होती है। इस किस्म के बेतहाशा लोगों को कैसे जस्टिफाई किया जाएगा? ये सब इशू तो आएंगे, मगर गौर करने वाली बात यहाँ पे यह है कि इनिशियल स्टेज पर जो पाबंदियाँ लगने वाली हैं ये कोई इतनी बुरी चीज़ भी नहीं है। गवर्नमेंट के मुताबिक ये पाबंदियाँ ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए हैं जो अपनी इनकम छुपाते हैं, जो यहाँ टैक्स पे नहीं करते मगर बड़े बैंक अकाउंट होल्ड करते हैं, गाड़ियाँ रखते हैं एंड इंटरनेशनल ट्रैवल भी करते हैं। एंड इसके अलावा भी बहुत कुछ है उनके पास मगर वो रिपोर्ट नहीं करते और टैक्स भी बहुत सारा बचा लेते हैं। सो FBR की हमेशा कोशिश होती है कि वो ऐसी चीज़ें इंप्लीमेंट करे जिनसे ऐसे लोगों को टैक्स नेट के अंदर लाया जा सके और ये भी सेम ऐसी ही एक कोशिश है। इससे एक कॉमन पर्सन को परेशान होने वाली कोई बात नहीं। और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि फाइलर होने से किसी इंसान को कोई नुकसान नहीं होता। हाँ, वो खुद एक अच्छा सिटीज़न हो और गलत तरीक़ों से इनकम ना कमाए, ना ही टैक्स छुपाए। तो चलें अब इसके ऊपर जैसे लॉ बन के आएगा तो इसके ऊपर मज़ीद डिस्कस करेंगे, इसकी इंप्लीमेंट क्या है उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। अभी के लिए वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।